जय करवा चौथ माता की। श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको करवा चौथ के कुछ उपाय बताऊंगा। करवा चौथ वाले दिन आपको क्या उपाय करने हैं जिससे आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी हो। साथ ही नौ भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी भी दूंगा। करवा चौथ पर इस बार बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। करवा चौथ का जो दिन होता है बड़ा ही पवित्र दिन होता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं पति की लंबी आयु के लिए, तरक्की के लिए, घर में सुख शांति के लिए चौथ माता की पूजा करती हैं। चौथ माता भी प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करती हैं। इस दिन गणेश चतुर्थी होती है, बड़ी चतुर्थी होती है। इस दिन भगवान गणेश जी के सामने आपको कुछ उपाय भी करने हैं। सबसे पहला उपाय, अपनी इच्छा बोल करके भगवान गणेश जी के हाथ में हरी दुर्वा अर्पण कर दें। भगवान गणेश जी के हाथ में हरी दुर्वा अर्पण करते हुए ओम गंगणपते नमः मंत्र का जाप करना चाहिए और अपनी इच्छा बोलनी चाहिए। जो सुहागन महिलाएं भगवान गणेश जी के सामने इस दिन ग्यारह पुष्प अर्पण कर देती हैं, आग के ग्यारह आग के पुष्प अर्पण कर देती हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होती है। इस दिन भगवान गणेश जी के हाथ में एक पीला धागा अपनी मनोकामना बोल करके बांध देना चाहिए। इससे भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के इच्छा पूरी करते हैं। इस दिन सुहागन महिलाएं माता पार्वती के सामने सिंदूर रख करके अगर उस सिंदूर को अपनी इच्छा बोलते हुए मांग में भरती हैं तो पति पर कोई कष्ट नहीं आता। करवा चौथ के दिन जो महिला पुरुष भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक जला देते हैं, भगवान गणेश जी के सामने चौमुखी दीपक जला देते हैं, उनके गृहस्थ जीवन में कभी कोई कष्ट नहीं आता। करवा चौथ के दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके पांच पीस पीली मिठाई के वहां पर चढ़ा करके सात परिक्रमा देनी चाहिए। जो भी इच्छा बोल करके आप ये उपाय करेंगे, आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। करवा चौथ वाले दिन आग के पत्तों की माला बना करके या बेलपत्र के पत्तों की माला बना करके अगर भगवान गणेश जी को अर्पण कर दी जाए, भगवान शिव को अर्पण कर दी जाए, जो भी आपके मन में चाहे वह आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। ये उपाय बेहद ही चमत्कारी उपाय हैं जो मैंने आपको बताए। इस दिन घर में साफ सफाई का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। जिस जगह पर आप चौकी की स्थापना करें वहाँ पर अच्छी तरह सफाई करें, लाल कपड़ा बिछाएं, वहाँ पर चौथ माता की फोटो रखें, तस्वीर रखें, मूर्ति बना करके रखें। साथ ही भगवान गणेश और माता पार्वती की प्रतिमा भी स्थापित करें।
श्रृंगार का, पूजा का सारा सामान रख दें और शाम के समय कथा का श्रवण करें। कथा का श्रवण करते समय आप पूरे मन से चौथ माता की जय, श्री गणेशाय नमः, ओम गौर्य नमः आदि मंत्रों का जाप करने के बाद में, पूजन करने के बाद में कथा का श्रवण करेंगे। कथा श्रवण करते समय लोटे में जल भर के रखना है, उसी जल का जो है अर्घ दिया जाता है। जब भगवान चंद्रदेव को अर्घ दे रहे हों तो ओम चंद्रमासे नमः मंत्र का जाप करें और चंद्रदेव को अर्घ दें, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। इस दिन नौ राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। नौ राशियों का योग इस दिन बहुत ही अच्छा बना हुआ है। ये नौ राशियां हर कार्य में सफलता हासिल करेंगे, प्रत्येक कार्य बनेंगे इनके। जीवन में आ रही सारी परेशानियां, सारे दुख दूर हो जाएंगे। सबसे पहली जो राशि है वह है mesh Rashi. इस दिन mesh Rashi बहुत भाग्यशाली रहने वाली है। mesh Rashi वालों को आशीर्वाद प्राप्त होगा। जीवन में आ रही सारी परेशानियां, सारे दुख दूर होंगे। पुत्र धन का आशीर्वाद प्राप्त होगा। गृहस्थ जीवन में खुशहाली आएगी। vrashabh rashi वालों को भी विशेष लाभ मिलेगा। इस दिन vrashabh rashi बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। vrashabh rashi के सभी कार्य सिद्ध होंगे। आपके रुके हुए सभी कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। कर्क राशि, चंद्रमा की यह राशि तो इस दिन सबसे ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली है। चंद्रदेव विशेष प्रसन्न है और अपनी इस राशि का भाग्योदय करेंगे। पुत्र धन का आशीर्वाद प्राप्त होगा, जीवन में सफलता का आशीर्वाद मिलेगा, नौकरी में प्रमोशन होगा, हर प्रकार के कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। अगली जो राशि है वह है singh rashi, जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। इस राशि का योग भी बहुत ही अच्छा है। singh rashi के बाद में कन्या राशि, यह राशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। इसका योग बहुत ही अच्छा है। भगवान गणेश जी की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। वृश्चिक राशि बहुत ही भाग्यशाली है। वृश्चिक राशि के ऊपर शुभ ग्रहण की दृष्टि जो इस राशि को बेहद ही भाग्यशाली बनाएगी। गया हुआ पैसा आपका वापस आएगा, धन प्राप्ति के रास्ते खुलेंगे, फैमिली में आपके में खुशहाली रहेगी, सभी का सहयोग प्राप्त होगा। धनु, मकर और मीन राशि, ये राशियां भी इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहेंगी। इन राशियों का योग भी बहुत ही अच्छा है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ये उपाय जरूर करें और सभी राशि वाले करें, सभी की मनोकामना पूरी हो।